Hello all, welcome to Fischer Chess. आज हम डिस्कस करने वाले हैं टूर्नामेंट के बारे में। काफ़ी सारे न्यू पेरेंट्स जो न्यू स्टूडेंट्स हैं उनके पेरेंट्स है वो एक क्वेश्चन करते हैं कि टूर्नामेंट के लिए कैसे रजिस्टर किया जाए, FIDE Tournament क्या होती है, नॉन FIDE Tournament क्या होती है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और FIDE की कुछ एलिजिबिलिटी क्या है, कब आपको खेलना चाहिए FIDE Tournament. और बहुत सारे क्वेश्चन पूछते हैं कि अ, बहुत सारे पेरेंट का एक क्वेश्चन होता है कि मेरा बच्चा अभी जस्ट एक दो महीना हो गया है, अ, उसने चेस स्टार्ट किया है कि उसने FIDE खेलना चाहिए क्या टूर्नामेंट, तो उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। पहले हम ये चीज़ देख लेते हैं कि FIDE Tournament क्या होती है। तो अगर आप गूगल पे जाइएगी, अ, जाइए और just type the FIDE. FIDE एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो वर्ल्ड के सभी चेस प्लेयर की रेटिंग जो है मेंटेन करती है। रेटिंग स्टार्ट होती है थाउजेंड से। तो जो भी प्लेयर्स है जो प्रैक्टिस करते हैं और जिनको FIDE rating अब तक नहीं मिली है, क्या उन्होंने FIDE rating खेलना चाहिए कि नहीं? तो यहाँ पे मोस्टली कि पहले ये चेक करना कि आपके बच्चे का या आपके जो स्टूडेंट है, प्लेयर है, उसका अभी का परफॉर्मेंस क्या है। तो उसके लिए आप एक सिंपल फॉर्मूला है, आप चेस डॉट कॉम में देख लीजिए कि आपके, अ, जो आपका जो बच्चा है या आप जो प्लेयर हो आपकी रेटिंग क्या है चेस डॉट कॉम पे या फिर लीचेस पे। जैसे एग्जाम्पल ले लीजिए कि चेस डॉट कॉम पे आपकी रेटिंग वन फाइव डबल जीरो है और लीचेस पे आपकी रेटिंग वन सेवन डबल जीरो है। तो चेस डॉट कॉम और लीचेस की रेटिंग वैरी होती है टू हंड्रेड पॉइंट से। यानी अगर fifteen hundred chess, chess dot com पे है तो समझ लीजिए कि सेवन एट हंड्रेड आसपास आपकी लीचेस पे होगी। तो आपके बहुत ज्यादा चांसेस है कि आपको FIDE rating मिल जाएगी, यानी इंटरनेशनल प्लेयर आप बन जाओगे। अब यहाँ पे कैसे बनेंगे, इसका मतलब ये है कि ऐसा नहीं कि, अ, चेस डॉट कॉम में फिफ्टीन हंड्रेड रेटिंग मिल गई तो, अ, रे-, अ, आपको इंटरनेशनल कंसिडर किया जाएगा। यहाँ पे आपकी पॉसिबिलिटीज जो है, यहाँ पे प्रोबेबिलिटी जो है, जब भी आप FIDE की कोई इवेंट में पार्टिसिपेट करेंगे वहां पे आपकी FIDE की रेटिंग आ जाएगी। वो कैसे आएगी? तो अगर आप फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास रेटिंग है आपकी चेस डॉट कॉम में, उसके बाद इसका मतलब है आपका गेम ये लेवल पे है कि आप कोई भी एक thousand to eleven hundred FIDE rated player को हरा सकते हो। ऐसा जरूरी नहीं कि आप हराओगे ही, बट येस उसके प्रोबेबिलिटी या उसके चांसेस बहुत ज्यादा है। तो अगर आप कोई भी टूर्नामेंट जाते हो, जैसे यहाँ पे दिखा है, आप देख सकते हो कि ये अपकमिंग टूर्नामेंट है FIDE rating, यहाँ पे लिखा है open FIDE rapid rating tournament. Rapid means ten plus, अ, जो भी टूर्नामेंट्स होती है अप टू थर्टी मिनट्स वो रैपिड कंसिडर हो किया जाता है। अब ये जो रैपिड टूर्नामेंट है इसके लिए FIDE अगर टू-, चाहिए तो आपको कुछ कंडीशंस फॉलो करना पड़ेगा। एक तो आपका एवरेज रेटिंग थाउजेंड के ऊपर आना चाहिए। एवरेज रेटिंग क्या है कि आप जब टूर्नामेंट में खेलेंगे, आप सभी प्लेयर्स के साथ जब खेलोगे तो उनकी rating divided by number of games जो आएगा वो एवरेज रेटिंग आएगा। हर टूर्नामेंट के बाद वहां पे आपका रेटिंग परफॉर्मेंस भी शो होता है। रेटिंग परफॉर्मेंस, ये वर्ड याद रखिए, रेटिंग परफॉर्मेंस से थाउजेंड के ऊपर होना चाहिए।
अगर आपको टेस्ट करना है इसके लिए तो आप कोई भी लीचे से चेस डॉट कॉम की टूर्नामेंट खेलिए और वहां पे चेक कीजिए कि आपका रेटिंग परफॉर्मेंस क्या है। आपका रेटिंग परफॉर्मेंस अगर ऑनलाइन टूर्नामेंट में 1500 के ऊपर है तो आपको बहुत ज्यादा चांसेस है कि आप टूर्नामेंट में आपको FIDE की रेटिंग मिल जाएगी जब आप FIDE खेलेंगे। तो कंडीशंस क्या है, तो पहला तो है आपको एक किसी भी FIDE रेटेड प्लेयर के अगेंस्ट ड्रॉ या उसको हराना है, तो मिनिमम हाफ या वन पॉइंट आपको लेना पड़ेगा एक टूर्नामेंट में। उसके बाद आपको मिनिमम फाइव गेम्स खेलना पड़ेगा रेटेड प्लेयर के अगेंस्ट, तो फाइव गेम्स होना चाहिए। अगर टेन राउंड्स का इलेवन राउंड्स का टूर्नामेंट है उसमें कम से कम आपके फाइव रेटेड प्लेयर्स आपको मिलना चाहिए। फिर आप उससे हारो या जीतो, ऑफकोर्स एक गेम तो आपको जीतना है, ऐसा कंसिडर करके चलिए। और अगर वो एक गेम जीत जाते हैं और आपका परफॉर्मेंस थाउजेंड के ऊपर आ जाता है, उसके बाद आप अगर फाइव रेटेड के अगेंस्ट खेल लेते हो तो आपको ऑल फॉर्मेट्स में, लाइक आप ब्लिट्स ले लीजिए, रैपिड ले लीजिए, क्लासिकल ले लीजिए, आपको रेटिंग आ जाएगी। अब बहुत सारे पेरेंट्स का एक क्वेश्चन होता है कि सर अगर मेरी मेरा बच्चा अगर दो तीन महीने हुआ है, उसका ग्यारह सौ हजार चेस डॉट कॉम पे रेटिंग है, क्या उसने FIDE खेलना चाहिए क्या? तो मेरे हिसाब से उसने FIDE rating नहीं खेलना चाहिए ऑन the board. उसका रीजन ये है कि आप अगर हजार बारह सौ के आसपास आपकी ऑनलाइन रेटिंग है, इसका मतलब आप उतने अच्छे प्लेयर अब तक नहीं बन चुके हो इंटरनेशनल खेलने के लिए FIDE rating. और अगर आप ऐसा खेल करते हो, अगर आप FIDE rating में जाते हो, तो जब आप FIDE rating tournament में खेलोगे तो आपका जो परफॉर्मेंस रहेगा वो हो सकता है दो सौ, तीन सौ या चार सौ, पाँच सौ पॉइंट आ जाए। और FIDE क्या करता है कि आपका टूर्नामेंट का भी एवरेज निकालता है। जैसे एग्जांपल ले लीजिए कि इस टूर्नामेंट में आप बहुत अच्छे नहीं खेले हो और आपका रेटिंग परफॉर्मेंस 500 है, तो आपका जो सेकंड टूर्नामेंट जब आप खेलोगे उसमें भले ही आप 1200 परफॉर्मेंस कर लोगे उस टूर्नामेंट में, लेकिन दोनों टूर्नामेंट का जो एवरेज है वो 1000 से नीचे आ जाएगा। और आप सेकंड टूर्नामेंट में बहुत अच्छा प्रैक्टिस करके जाओगे, 1200 1300 तक आप पहुंच भी जाओगे परफॉर्मेंस, आप रेटेड प्लेयर को हराओगे, फाइव रेटेड भी मिलेंगे, फिर भी आपको रेटिंग नहीं मिलेगी। तो ऐसा बहुत बार होता है कि कोचेस यहाँ पे मिसगाइड करते हैं या शायद पता नहीं होता है, अ, हर कोच हर पेरेंट्स को बोलते हैं कि बच्चे ने टूर्नामेंट खेलना ही चाहिए। तो लोकल टूर्नामेंट आप कितने भी खेलिए कोई फर्क, फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन FIDE अगर खेलना है तो आपका प्लेयर आप चेक कर लीजिए कि आपका जो स्टूडेंट है, आपका जो बच्चा है, उसका ऑनलाइन कम से कम 1500 रेटिंग ऊपर होना चाहिए चेस डॉट कॉम के। इसके बाद अगर वो FIDE के लिए जाता है तो उसका बहुत अच्छा चांसेस है कि वो रेटिंग ले लेगा, या उसको थाउजेंड बारह सौ के रेंज में जो प्लेयर मिलेंगे, 1200 के रेंज में मिलेंगे, उसको हरा सकता है। तो ये हो गया पहला चीज कि आपने FIDE rating खेलना चाहिए नहीं खेलना चाहिए। तो यहाँ पे ये चीज क्लियर होगी अगर आप नॉन FIDE हो। सेकंड, अगर FIDE इवेंट को आप रजिस्टर करना है और आप न्यू है इस चेसिस में और आपने कभी टूर्नामेंट खेली नहीं, तो क्या करना चाहिए? तो यहाँ पे इस सर्कुलर को थोड़ा ध्यान से पढ़ते हैं। यह है third Dombivli Kalyan international FIDE open rapid tournament है। इसका मतलब यहाँ पे जो पूरा टूर्नामेंट होगा लगभग एक दिन में हो जाएगा। तो ये जो टूर्नामेंट है सुबह नौ बजे स्टार्ट होगा और ये उसी दिन खत्म हो जाएगा। देखिए आप यहाँ पे डेट लिखा है थर्टीन नवंबर संडे।
इसका मतलब क्या है, ये वन डे टूर्नामेंट है, यहाँ पे नहीं, अदर, अदरवाइज यहाँ पे रेंज दी होती thirteen to fifteen November, but यहाँ पे एक ही दिन डेट दी है, इसका मतलब ये एक दिन में, एक दिन में खत्म हो जाएगी। यहाँ पे नीचे में वेन्यू दिया है, तो ये जो सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है इसी इसमें दे चुके हैं। डेट कब है, प्राइजेस क्या है, ट्रॉफीज कितने हैं, और यहाँ पे दिया है सेपरेट हॉल फॉर पेरेंट्स, और जो भी आ, कोई इंफॉर्मेशन आप यहाँ से ध्यान से पढ़ लीजिए। ये तो क्लियर हो गया कि एक दिन की टूर्नामेंट है और रैपिड है, FIDE rating रैपिड यानी टेन प्लस थ्री हो सकता है, ten plus five, ten plus ten भी हो सकता है। चलो नेक्स्ट इसमें जाते हैं टूर्नामेंट्स रूल। तो यहाँ पे बताया कि स्विस सिस्टम नाइन राउंड्स होने वाले हैं। अब स्विस सिस्टम नाइन राउंड्स इसका मतलब क्या है, तो स्विस सिस्टम में क्या होता है कि एक पॉइंट वाला एक पॉइंट के साथ खेलता है, दो पॉइंट वाला दो पॉइंट के साथ खेलता है, यानी विनर विनर के साथ खेलते हैं और लूजर लूजर के साथ खेलते हैं। तो ऐसे बहुत बार पेरेंट्स को पूछते हैं कि सर अगर मैं दो गेम या पहला ही गेम हार गया तो मैं टूर्नामेंट के बाहर हो जाऊंगा क्या? तो नहीं, आपको पूरे नाइन राउंड्स खेलना है। तो ऐसा नहीं कि अगर आप आठ राउंड भी एट राउंड भी हार जाते हो तो भी नाइन्थ राउंड आपको खेलने का चांस मिलेगा। तो सब्जेक्ट टू अगर आपका बाई नहीं आता है तो, बट अदरवाइज आपको पूरे राउंड्स खेलना है इन रिस्पेक्ट ऑफ कि आप हारते हो या जीतते हो। टूर्नामेंट रिपोर्ट टाइम यहाँ पे दिया है नाइन टू नाइन थर्टी। अगर आप फर्स्ट टाइम टूर्नामेंट खेल रहे हो तो I would say कि आप थोड़ा जल्दी जाइए, नाइन नौ क्लॉक, नाइन ए एम। इसका रीजन है कि हो सकता है आपको एम सी ए का फॉर्म फिलअप करना हो, आपका कुछ पेंडिंग हो, आपका नाम उसमें लिस्ट में ना हो। तो जब भी आप टूर्नामेंट को जाते हो तो सबसे पहले चेक कीजिए कि आपका लिस्टिंग में नाम क्या है, नाम है कि नहीं। तो अ, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको ऑनलाइन ही पता चल जाएगा कि आपका स्टूडेंट जो है वो लिंक भेजते हैं, उस लिंक में आपको पता चल जाएगा कि आपका नाम लिस्ट में है कि नहीं। अगर नहीं है तो you should contact to the arbiters. उसका टाइम कंट्रोल दिया है। और उसके बाद यहाँ पे AIC, यहाँ पे लिखा है कि AICF registration is mandatory for playing willing to participate. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लॉज है और यहाँ पे भी बहुत सारे पेरेंट को कंफ्यूजन होता है कि करना क्या है। तो यहाँ पे देखिए एक लिंक दी है H T T P P R S A I C F dot in new register. तो आपको क्या करना है, सिंपल आप गूगल पे जाइए और यहाँ पे टाइप कीजिए AICF और रजिस्ट्रेशन। तो अगर आपको यहीं पे लिंक आ जाएगी AICF registration, online player registration all India, और यहाँ पे आपको AICF की एक वेबसाइट मिल जाएगी जहां पे आपको जाना है इंफॉर्मेशन प्लेयर्स, और यहाँ पे जाना है आपको न्यू प्लेयर रजिस्ट्रेशन। तो आप फर्स्ट टाइम कोई भी FIDE की टूर्नामेंट खेल रहे हैं, इसके पहले आपने कोई FIDE नहीं खेला है, तो आपको ये कंपलसरी रहेगा न्यू प्लेयर रजिस्ट्रेशन। यहाँ पे आप एक फॉर्म आ जाएगा जिस फॉर्म में आपको name, middle name, last name, email ID, mobile number, remember mail ID आपको बहुत ध्यान से डालना है क्योंकि आपका जो AICF का सर्टिफिकेट आएगा और उसका जो एक्नॉलेजमेंट आएगा ये आपके मेल पे आएगा। uh, तो रिलेशनशिप, मदर टंग, ये बाकी सब चीजें।
उसके बाद आपको यहाँ पे आएगा FIDE आईडी, तो आपका FIDE आईडी है तो आप डालिए, नहीं होगा तो आप उसको स्किप कीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको प्लेयर सिलेक्ट करना है क्योंकि आप प्लेयर हो। यहाँ पे are U P O I और ओ सी आई, यानी आप अगर फॉरेन नेशनल्स हो, इंडियन नेशनल हो, इंडियन ओरिजिन हो और फॉरेन में रहते हो, इंडिया में वापस आते हो तो आप हो क्या, या फिर आप ओवरसीज में रहते हो क्या, अगर आप ओवरसीज का आपके पास पासपोर्ट है या आप वहाँ पे सिटीजनशिप है तो इसके लिए ये सिटीजनशिप के बारे, बारे में है, तो ये आप मोस्टली आप, आपको यहाँ पे नहीं नो करना है। नेक्स्ट, यहाँ पे पासपोर्ट साइज फोटो आपको अपलोड करना है। साइज देख लीजिए आप, यहाँ पे मेंशन की है थाउजेंड के बी। और यहाँ पे बर्थ सर्टिफिकेट आपको अपडेट करना है, तो यहाँ पे अगेन बर्थ सर्टिफिकेट भी आपको डॉक्यूमेंट ओनली, यानी आप सिंपल है पीडीएफ में इसको अपलोड करके आप उसमें यहाँ पे अपलोड करके यहाँ पे सबमिट फॉर्म कर लीजिए। सबमिट फॉर्म के बाद कुछ अमाउंट आपको पे करना पड़ेगा AICF का two fifty to sixty rupees जो है, जो भी वहाँ पे मेंशन रहेगा वो आप पेमेंट करने के बाद आपको एक एक्नॉलेजमेंट मिलेगा, आपको आपके मैसेज आ जाएगा जहाँ पे आपने नंबर डाला है, और साथ में आपको मेल भी आ जाएगा जहाँ पे आपको temporary AICF membership number भी मिल जाएगा। और आपका उसका जो वैलिडेट सर्टिफिकेट होगा वो शायद तीन से चार दिन में आपको मेल आईडी पे मिल जाएगा, तो आपका उसमें काम हो जाएगा। तो यहाँ पे जब आप फॉर्म फिलअप करेंगे तो AICF का रजिस्ट्रेशन आपको कंपलसरी है। और आप अगर पुराने प्लेयर है तो आपको AICF में जाके रिन्यूअल मेंबरशिप करना पड़ेगा। तो रिन्यूअल के लिए आप सिंपल यहाँ पे अगर एग्जिस्टिंग प्लेयर है तो सर्च प्लेयर पे जाइए और सर्च प्लेयर पे आप कोई भी अपने प्लेयर आप, आपका नाम लिखिए, सर्च करिए और यहाँ पे आप रिन्यूअल कर सकते हो। प्रोसेस बहुत सिंपल है रिन्यूअल की। अब यहाँ पे देखिए for more contact details Mohit Lade और ये मिस्टर सोमन, दीपक वजे। अब I tell you कि यहाँ पे आप शायद कॉल करेंगे तो बहुत मुश्किल होगा कि आपका कॉल ये उठा पाए, क्योंकि ये लोग बहुत बिजी होते हैं और उनको दिन में लगभग सौ कॉल आते हैं। तो don't expect कि ये लोग आपको रिप्लाई कर सकते हैं, करते तो बहुत बढ़िया, बट इसका चांसेस बहुत कम रहेगा। बट आप व्हाट्सअप करके रखिए, अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप इनको व्हाट्सअप करके रख सकते हैं, ये ज़्यादा बेटर होता है उनके लिए भी और आपके लिए भी। नेक्स्ट, एंट्री भी जीएम के लिए फ्री है, अदर प्लेयर्स रेटेड अनरेटेड के लिए थाउजेंड रुपीज एंट्री भी है। रजिस्ट्रेशन सेवन नवंबर को क्लोज होगा, इसके बाद एंट्री करते हो तो three hundred rupees extra charge करना पड़ेगा। अब आते हैं मेन चीज पे, ये है पेमेंट मोड। तो पेमेंट मोड यहाँ पे नो कैश डिपॉजिट अलाउड, यानी आपको बैंक ट्रांसफर करना है। ये बैंक डिटेल अच्छे से देख लीजिए, जब भी आप सर्कुलर लेंगे उसमें बैंक डिटेल्स अवेलेबल रहेगा। उसके बाद बैंक डिटेल्स होने के बाद आपको यहाँ पे इस, यहाँ पे जो एक गौरव राय का एक नंबर है, यहाँ पे आपको ये सारी डिटेल व्हाट्सअप करना है। Player name, date of birth, FIDE ID अगर है तो, नहीं है तो स्किप कीजिए। और AICF जो अभी हमने रजिस्ट्रेशन किया, AICF आईडी आपको वहां पे लिखना है। रेटिंग होगा तो आप रेटिंग लिख सकते हो। और यह पे जो ट्रांजैक्शन किया है उसका जो आपने स्क्रीनशॉट निकाला होगा या उसका फोटो लिया होगा ट्रांजैक्शन का, जो अभी आपने पेमेंट किया होगा उसका, ये आपको इस जीमेल में एंड व्हाट्सअप, अब यहाँ पे देखिए ऑन जीमेल एंड व्हाट्सअप और नहीं लिखा है यहाँ पे, तो आपको दोनों इसमें भेजना है ताकि आपकी एंट्री कंफर्म हो जाए। इसके बाद यहाँ पे कैश प्राइजेस दिए है, तो ये ये तो अंडरस्टैंडेबल है कि कौन से कौन से कैटेगरीज में या रेटिंग वाइज क्या क्या प्राइजेस है। चलो तो आ, ये गेम आ गया मैग्नस कार्लसन का, ठीक है। तो AICF ये सबसे ज्यादा आ, जो पूछा वाला क्वेश्चन में आता है कि AICF का रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाए। लास्ट टाइम एक बार फिर से मैं बता देता हूँ कि आप टाइप कीजिए AICF और यहाँ पे अगर AICF अगर आप डालते हैं तो आपको एक वेबसाइट मिल जाएगी। यहाँ पे आप जाइए और यहाँ पे आपको प्लेयर्स में न्यू प्लेयर रजिस्ट्रेशन मिलेगा। यहाँ पे क्लिक कीजिए, फॉर्म फिलअप कीजिए, बर्थ सर्टिफिकेट और पासपोर्ट साइज फोटो आपको अपलोड करना है, सबमिट फॉर्म करना है और सबमिट फॉर्म करने के बाद आपको दैट्स इट, सबमिट करके आपके आपके मेल आईडी पे AICF का फॉर्म आ जाएगा। अगर आपको इसके अलावा कोई क्वेरीज हो तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, मैं उसको सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। Thank you.